भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, दिल्ली में अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो एक बहुत बड़ी वैकेंसी आई है। टोटल बाईस हजार वैकेंसीज आई हैं टीचर्स की, जिसमें सात हजार वैकेंसी के लिए पहले ही विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। और ये जो विज्ञप्ति है, इसके जो फॉर्म है वो भरने ही वाले हैं। लगभग इसी सप्ताह इसके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। विज्ञप्ति पहले ही जारी हो चुकी थी। इसके अलावा हजारों की संख्या में DSSSB में वैकेंसीज आज आई हैं, यानी कि आज जब मैं वीडियो आप देख रहे हैं, आज नोटिफिकेशन आया है जिसमें 1100 प्लस वैकेंसीज हैं पीआरटी टीचर्स की। बहुत सारी टीचर, बहुत सारी वैकेंसीज हैं जिनमें टीचर्स की 1100 वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। अब सारे ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी मैं चर्चा करूंगा और आपको यह भी बता देता हूं, अगर इसमें अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो किस तरह अप्लाई करेंगे, आपका क्वेश्चन पेपर किस तरह का आएगा, है ना, पूरा एग्जाम का पैटर्न डिस्कस करूंगा मैं आज, और कौन-कौन इसको भर सकता है, यानी कि एलिजिबिलिटी इसकी क्या है, उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा। कल की वीडियो में मैं आपके लिए ये नोटिफिकेशंस को लेकर आऊंगा और उन नोटिफिकेशंस में भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसमें चीजें हैं। इनमें माइनस मार्किंग भी है, वन बाई फोर्थ की माइनस मार्किंग भी है, तो ये सारी चीजें मैं आपको कल बताऊंगा। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं क्वालिफिकेशन। तो क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। क्वालिफिकेशन में एक एक करके मैं आपको बताता हूं कि पीआरटी टीचर्स की वैकेंसी के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको डीएलएड या फिर बीएड करना, करना है। CTET पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए, 21 से 30 वर्ष के बीच आप होने चाहिए, ये आप याद रखिएगा, 21 से 30 वर्ष। यहां पर जो फीमेल्स हैं, महिलाएं हैं, उनके लिए थोड़ा सा और इसमें वो कर दिया गया है, आरक्षण दे दिया गया है, 35 वर्ष तक महिलाएं इसमें अप्लाई कर सकती हैं। तो ये आप याद रखिएगा, अगर आप पीआरटी टीचर की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो 21 से 30 वर्ष के बीच आप होने चाहिए, CTET पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए, डीएलएड बीटीसी करना चाहिए, ठीक है। इसके बाद TGT trained graduate teacher teachers की वैकेंसी देख लेते हैं, इनकी क्वालिफिकेशन क्या है। तो बीएड आपके पास होना चाहिए, CTET पेपर टू आपको क्वालिफाई होना चाहिए आपका, 21 से 32 साल के बीच में अगर आप हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वुमेन्स के लिए, महिलाओं के लिए 38 साल तक इसमें वो दिया गया है। इसके अलावा जो आरक्षण है वो भी जो भी नियम के अनुसार होता है, जैसे राज्यों का जो भी नियम है, जैसे दिल्ली में दिल्ली में जो सरकार है उनके अनुसार जो भी आरक्षण के नियम है उसके तहत आपको आरक्षण का भी लाभ मिलेगा, है ना। इसके अलावा पीजीटी का मैं आपको बता देता हूं, बीएड आपके पास होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन में जो भी सब्जेक्ट है, क्योंकि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ये भरा होना चाहिए। CTET सॉरी, CTET आपका क्वालिफाई हो या फिर ना हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और 40 साल मैक्सिमम इसमें आयु सीमा रखी गई है। तो इस तरह की आपकी क्वालिफिकेशन रहती है अगर आप दिल्ली में टीचर बनना चाहते हैं। इनके जो दो नोटिफिकेशन आए हैं वो मैं आपको कल डिस्कस करूंगा, किस तरह आप अप्लाई करोगे, एग्जामिनेशन की डेट वगैरह क्या है, कब से ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। अब मैं आपको बता देता हूं कि दिल्ली में अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपका क्वेश्चन पेपर किस तरह का आएगा। ये आपका एग्जाम पैटर्न है, ये आप एग्जाम पैटर्न बड़े ध्यान से देख लीजिए। ये आप अगर पीआरटी टीचर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स के आपको पता है, और ढाई घंटे जैसा CTET में और बाकी राज्यों के टेट एग्जाम्स में होता है सेम टू सेम इसमें ही है। डेढ़ सौ नंबर डेढ़ सौ नंबर के और ढाई घंटे में आपका क्वेश्चन पेपर होगा, ठीक है। और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है, याद रखना वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी आती है। टीजीटी टीचर्स के लिए मैं आपको बता देता हूं हंड्रेड नंबर का एक क्वेश्चन पेपर होगा और 200 नंबर का एक क्वेश्चन पेपर होगा। इनमें 100 और 200 नंबर में क्या क्या आएगा वो भी मैं आपको बताता हूं। ऐसे ही पीजीटी टीचर्स के लिए जो वैकेंसी है उसमें भी एक क्वेश्चन पेपर 100 का और एक 200 का। पीआरटी जो भी प्राइमरी टीचर्स होते हैं उनके लिए तो सिंपल प्रोसेस है, ठीक है। यहां पर टीजीटी टीचर्स के लिए मैं आपको बता देता हूं, यहां पर 100 मार्क्स जो पहले रखे गए हैं, पहला पोर्शन रखा गया है, उसमें आपकी हिंदी, इंग्लिश, जीके, मैथ्स और रीजनिंग आती है, यानी कि 100 प्रश्न होंगे आपके इन पांच सब्जेक्ट से। 20-20 लगभग प्रश्न आपके होंगे हर एक सब्जेक्ट से, हिंदी, इंग्लिश, जीके, मैथ्स और रीजनिंग से। 200 नंबर के 200 क्वेश्चन आएंगे आपके सब्जेक्ट से, जो जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि टीजीटी पीजीटी में सब्जेक्ट के टीचर्स अप्लाई करते हैं, तो जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं उसके 200 नंबर के 200 क्वेश्चन भी होंगे, ये भी आप याद रखिएगा। ऐसे ही पीजीटी टीचर्स के लिए है, आप लोग हंड्रेड मार्क्स के ये सारे सब्जेक्ट आएंगे और जो जिस सब्जेक्ट से आप भर रहे हो, पीजी में जो सब्जेक्ट था उससे रिलेटेड भी आपके 200 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे। तो ये पूरे एग्जाम का पैटर्न है और याद रखिएगा 1.4 यानी कि वन बाई फोर की माइनस मार्किंग रहती है, इसमें तुक्के वाली चीजें बिल्कुल भी नहीं चलती हैं। जिनका CTET क्वालिफाई है, पेपर वन हो पेपर टू हो, जो पीआरटी के लिए भरना चाहते हैं वो पीआरटी के लिए भरिए, जो टीजीटी पीजीटी के लिए भरना चाहते हैं वो टीजीटी पीजीटी के लिए भरिए। किस तरह से अप्लाई करना है, कब इसकी लास्ट डेट है, कहां इसको ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, वो मैं अलग से एक कल वीडियो लेकर आऊंगा आपके साथ, उसमें सारी चीजें डिस्कस करूंगा। अभी मैंने आपको सारी चीजें वो बताई हैं कि अगर आप दिल्ली में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपके लिए वैकेंसी ऑफिशियल आ चुकी है, है ना, ऐसा नहीं है कि आएगी, आ चुकी है और इसमें आप भर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेटिव वीडियो थी DSSSB पर, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। कोई डाउट हो DSSSB के रिगार्डिंग तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।